हाँ जी, किसी कारण से वह वीडियो आधा रह गया था, उसी को पूरा कर रही हूँ। अठारह उन्नीस मिनट का वो वीडियो हो गया था, लगभग तीस मिनट का वीडियो हम बनाएँगे ताकि इस पुस्तक को पूरा कर सकें। तो उसी को आगे बढ़ा रही हूँ, कोई नया वीडियो ये नहीं है। पश्चिम दिशा में चंदर दकरपो यानी श्वेत चंदन और चंदर दमरपो यानी रक्त चंदन हम देख चुके थे। अब पूर्व और और येनतुंग गुण के दो देवदारों को देखा। इन पुराने देवदारों में कितने ही अब सूख गए हैं, फिर भी उनको कायम रखा गया है। अब हम प्रधान देवालय गुंगचुंग वलखंग की ओर चले। रास्ते में ऊपर की ओर एक तल्ले की बहुत सी घरौंदे जैसी अस्त व्यस्त कोठरियाँ हैं, इन्हीं में यहाँ के भिक्षुक रहते हैं। रास्ते में एक नाग देवता की झोंपड़ी और फिर आधे दर्जन कुत्तों की बैठक। अच्छा वर्णन किया है ना, कुत्तों को भी उचित स्थान अपने यात्रा वृत्तांत में उन्होंने दिया है। अब सबकी अपनी अपनी विशेषताएँ, जैसे किसी किसी स्थान पर बंदर हैं, जहाँ मैं रहती हूँ वहाँ इतने ज़्यादा बंदर हैं कि बहुत ज़्यादा नुकसान करते हैं बंदर, और बच्चों का भी डर बना रहता है कि कहीं काट ना लें। तो ऐसे ही वहाँ पर संख्या किसकी ज़्यादा है, कुत्तों की ज़्यादा है, और इसको भी सांकृत्यायन जी ने लिख दिया है। चलिए आगे की कहानी सुनते हैं। प्रधान देवालय यहाँ का भी सुतुंगलुंग के प्रधान देवालय की भांति भीतरी आँगन वाला है। हाँ, इसकी दीवारें उतनी ऊँची नहीं है। यह आँगन भी पीछे से जोड़ा मालूम होता है, क्योंकि डोम तो उनका बनाया छोटा मंदिर आँगन के पूर्वोत्तर के कोने पर है। दक्षिण का भाग खंभों के बरांडे में है, जिसके पश्चिमी भागों में चौरासी सिद्धों के चित्र भीत पर लिखे हुए हैं। अब देखिए, सिद्ध साहित्य के अंतर्गत हिंदी साहित्य का रामचंद्र शुक्ल का इतिहास जब मैं आपको पढ़ा रही थी तब आपको ये उसमें बताया था ना कि चौरासी सिद्ध माने जाते हैं। सिद्धों की संख्या कितनी मानी जाती है? चौरासी, नाथों की नौ। तो चित्र बहुत पुराने नहीं है तो भी उनमें कितनी ही पुरानी परंपरा है। पश्चिमी बरांडे या बरादरी से होते हुए जब हम उत्तरी भाग के पश्चिम वाले देवालय में घुसे, बिजली बत्ती हमारे हाथ में थी, भीतर दो स्तूप और बुद्ध तथा मैत्रेयी की मूर्तियाँ। तो वहाँ पर सर्वाधिक इसकी बुद्ध भगवान और मैत्रेयी की मूर्तियाँ उस प्रदेश में मिलती हैं तिब्बत में। दीवारें तेईस चौबीस हाथ चौबीस हाथ से कम ऊँची ना होंगी और उनके सहारे कंजुर जुनकुंग की पुस्तकें छत तक चुनी गई हैं और सभी पुस्तकें हाथ से सुंदर अक्षरों में लिखी गई हैं। इनमें से बहुत सी तो सात सौ वर्ष की होंगी। किन्हीं किन्हीं पर पहले के मालिकों का नाम भी लिखा है। अब रुफूपा नाम के किसी विद्वान का नाम बहुत सी पुस्तकों में देखा जाता है। इस देवालय के पास पूर्व की ओर दूसरा देवालय है। इसमें भी स्तूप और मूर्तियों के अतिरिक्त वैसी ही पुस्तकों की छल्लियाँ दीवार के सहारे जोड़ी हुई हैं। कुछ पुस्तकों के पन्ने तो कीड़े भी खा रहे हैं, पर कीड़ों के खाकर खत्म करने में अभी शताब्दियाँ लगेंगी। इस समय कीड़ों के भक्ष्य होने के सिवाय इनका कोई प्रयोजन भी नहीं मालूम होता। यह इस तरह नहीं रखी गई है कि उनमें कोई पुस्तक निकाली जा सके। मैं सोच रहा था कि भोट देश के पुराने मठों में कैद इन पुस्तकों का कभी उद्धार होगा।
सोचने तो यही, सोचने से तो यही मालूम हो जाए कि किसी मोहम्मद बन बख्तियार का पैदा होना असंभव होने से शायद समय समय पर मंदिरों को तबाह करने वाले अग्निदेव ही इनका उद्धार करें, अथवा शायद किसी समय ज्ञानपूर्वक और शोकपूर्वक ही सही इनका उद्धार हो सके, है ना? या तो कोई मंदिरों को नष्ट कर दे तो ये नष्ट हो जाए, या कोई अग्निकांड हो जाए तो उसमें जल के नष्ट हो जाए, तो इनका उद्धार हो जाए, यानी किसी काम तो आए ये। तीसरी बात अधिक जचती है, कौन सी वाली? कि ज्ञान पूर्वक या शोक पूर्वक, यानी कि हमें अपने पूर्वजों की गाथाओं को, उनकी पुरानी चीज़ों को संकलित करना चाहिए। इसके साथ क्या पता सरकार कभी काम करे। आप हमने पढ़ा था ना शुक्ल के इतिहास में कि काशी नागरी प्रचारणी सभा ने भारत के बहुत सारे मंदिरों में, मठों में जो पुस्तकें बंद थी उनको खोज कर, खोजने का कार्य किया। पढ़ा है ना, तो वैसे ही हो सकता है कभी किसी का मन आए और इन्हें खोज ले। अंत में हम सबसे कोने वाले पुराने मंदिर में गए। यह औरों की भांति विशाल नहीं है, पर डोम तोन का बनवाया होने से यह परम पवित्र है। इसके भीतर प्रधान मूर्ति मन, प्रधान मूर्ति मंजुल वज्र की एक छोटी सी पीतल की मूर्ति है। यह मूर्ति खोफ्रू लोचम की थी। यह वही लोचव है जो सन 1200 में विक्रमशिला के प्रधान आचार्य शाक्य श्रीभद्र को नेपाल से भोट ले आ, ले आया था। तो विक्रमशिला के प्रधान आचार्य शाक्य श्रीभद्र को नेपाल से भोट कौन ले आया था? ये लोचब, जिसकी ये मूर्ति रखी हुई है। पश्चिम ओर की दीवार पर प्राय पांच छह हाथ ऊपर कांच लगे हुए हैं। कांच लगे दो बक्सों के भीतर दीपंकर श्री ज्ञान के वे दो चित्र हैं जिन्हें चित्रकार ने उन्हें देखकर बनाया था। दक्षिण के ओर के चित्रपट में आचार्य के बाएं हाथ में एक तालपत्र की पुस्तक और दाहिने हाथ उपदेश मुद्रा में है। चेहरे पर बुढ़ापा तथा खोपड़ी और मुंह का लंबापन भी बतलाते हैं कि उक्त कथानक में कुछ सत्य का अंश है। वैसे तो तुम जानते ही हो कि सभी धर्मस्थान झूठ के अड्डे हैं। शायद उतनी झूठी कथाएं जगह उतनी झूठी कथाएं अन्य कहीं नहीं मिलेंगी जितनी धर्म के दरबार में। ध्यान दीजिएगा, ठीक है हम यात्रावृतांत पढ़ रहे हैं, लेकिन इससे भी अगर कुछ सीख सकते हैं तो अच्छी बात है। देखिए, धर्म को, जो हमारा सनातन धर्म था, जो हमारी समृद्ध संस्कृति का परिचय था, वो तो कहीं दब गया। बाद में के जो ये जो हुए, जिन्हें धर्म गुरु जिन्हें कहते हैं, इन लोगों ने अपनी सुविधा और निहित स्वार्थों के लिए धर्म को बिल्कुल रूप ही उसका बदल दिया। लोग घबराने लग गए धर्म से, ऐसा कर दिया, और लोग नास्तिक होने लग गए, ऐसा रूप इन्होंने विकृत कर दिया। यही कहते हैं राहुल सांस्कृत्यायन कि शायद उतनी झूठी कथाएं और जगह नहीं मिलेंगी जितने धर्म के दरबार में। धर्म वस्तुतः झूठ की आयु को लंबा करने में सबसे बड़ा सहायक होता है कि ये हमारे धर्म के अनुसार ये होना ही चाहिए, तो वो चीज चलती चली जाएगी।
उसका कोई विरोध भी नहीं करता जल्दी से। इस मंदिर में भी झूठ का एक बड़ा भारी इश्तहार है। वर्तमान रेगिंग लामा पैर का एक काले पत्थर पर निशान कांच के भीतर रखा हुआ है। श्रद्धालु भक्तों से कहा जाता है कि बचपन में लामा रिम्पो छह ने पैर को सहज स्वभाव से पत्थर पर रख दिया था और उस पर यह निशान उतर आया। यदि समंतकूट और नर्मदा नदी की पहाड़ी पर बुद्ध के बड़े बड़े पाद चिन्ह उतर सकते हैं तो यह एक अवतारी लामा के छोटे से पद चिन्ह उतारने में कौन सी असंभव बात हो सकती है? यदि भगवान अपने भक्तों को झूठ के तूफान बदतमीजी को देखते तो क्या कहते? ठीक है, देखिए ये राहुल सांकृत्यायन जी है ना, ये थोड़े नास्तिक टाइप के थे। नास्तिक टाइप के यानी इनकी बातों से मैं कनेक्ट, देखिए मैं आस्तिक हूँ, लेकिन फालतू के जो अंधविश्वास होते हैं, ये नाटक होता है ना, ये सबसे मैं थोड़ा दूर ही रहती हूँ, खुद को भी रखती हूँ और कोशिश करती हूँ कि देखिए धर्म जो है ना, वो मानव की उन्नति के लिए, समाज को सही रास्ता दिखाने के लिए है ना। अब ऐसे कि वो तो कुछ चीज़ें जो विश्वास के लिए नहीं है, उन पर विश्वास नहीं होता। मुझे बहुत ज़्यादा अंधविश्वासी मैं नहीं हूँ। अब हम दूसरे नंबर वाले मंदिर के द्वार के बाहर के स्तंभागार में आए। रेडिंग के पुराने चित्रपट आजकल यहीं टंगे टांगे गए हैं। इन चित्रपटों की संख्या दर्जन से अधिक है। सभी चित्र अजंता की चित्रकला से, अजंता की चित्रकला से अभिन्न है, मतलब वैसे ही है। मुझे तो आशा ना थी कि अजंता से इतनी समानता रखने वाले चित्रपट यहाँ हो सकते हैं। दो में तो अजंता के प्रसिद्ध बोधिसत्व जैसी खड़ी तस्वीरें, वही आभूषण, वही बंकिम ठवनी, वैसे ही कम और सुंदर आभूषण, वैसे ही विशाल भुजा और वक्ष, वैसा ही उदर प्रदेश। फोटो लेने की अनुमति ना होने से मैं उनकी नकल भारत नहीं ला सकता, इसका बड़ा अफसोस रहा। कुछ जरूरत भी नहीं है, अजंता वाले ही देख लेंगे ना हम तो। स्थान पर लौटकर मैंने धर्मवर्धन को एक चिट्ठी चित्रपट की नकल करने के लिए भेजा। उन्होंने अभी सिर को भी पूरा नहीं उतारा था कि हुक्म आया, रेडिंग रिम्पोछे के पत्र में अनुमति नहीं है, इसलिए नकल नहीं कर सकते। यानी उन्होंने सोचा फोटोग्राफर भी ले लिया और चित्रकार भी ले लिया, दोनों साथ इसलिए रखे थे कि फोटो ना ले पाए तो चित्र ही बना लेंगे, लेकिन भैया चित्र भी नहीं बनाने दे रहे बोल तो। कुल मिला के पैसे वैसे का मामला है, अगर ये वहाँ पर पैसा जमा करा देते तो फिर सब कुछ इनको कर लेने दिया जाता था, पर नहीं था पैसा, नहीं करवा पाए। आगे बढ़ते हैं, नहीं था से मतलब नहीं देना होगा। आज के बर्ताव बर्ताव से चित्त को अत्यंत शोभ हुआ। रेडिंग के लिए रेडिंग के लिए बहुत खेद हुआ। यदि उन्हें मंजूर ना था तो लाहसा ही क्यों नहीं कह दिया था। हाँ कहकर वैसा पत्र लिखना कभी भद्रोचित नहीं कहा जा सकता। इस मठ में एक बार आग लगी थी जिसमें ये चित्रपट बाल बाल बचे हैं। नहीं कहा जा सकता कि भारतीय कला की अतुल्य अमूल्य निधि और दीपंकर के हाथ की यह पवित्र पुस्तक, जिसमें शायद उनकी हिंदी रचित वज्रासन वज्रगीति भी हो, न जाने कब इन नादान रक्षकों के हाथ से सर्वदा के लिए नष्ट हो जाए। कितना अच्छा मौका था ना, लेकिन वो मौका का यूज नहीं कर सके, है ना। अब दूसरी ओर ख्याल करता हूँ कि मुझे ऐसे शोभ का कारण भी नहीं मालूम होता। प्रभुता पाकर ऐसा भाव होना संसार में सर्वत्र देखा जाता है। जैसा रिंग वो अब राजा बन गया है ना, पहले तो वो बहुत अच्छी इनसे बातें करता था, लेकिन अब अपने वादे को वो भूल गया है। प्रभुता पाकर ऐसा भाव होना संसार में सर्वत्र देखा जाता है। तुलसीदास की ने भी तो रामचरितमानस में लिखा है ना।
याद है आपको? ऐसा कौन सकल जग माही, प्रभुता पाए जाए मत नाही। आगे बढ़ते हैं ना। पवित्र समझे जाने वाली वस्तुओं के साथ भी ऐसा बर्ताव होता ही है। मुँह पर अप्रीतिकर बात न करनी भी मनुष्य का स्वभाव है। खिलाड़ी सभी बाजियाँ नहीं जीता सक करते तो मुझे इस असफलता पर शोभ क्यों हो? अपने मन को दिलासा देने के लिए कैसे कहते हैं कि खिलाड़ी सभी बाजियाँ तो नहीं जीत सकते। इसी बात से मैं कहना चाहूँगी कि यदि किसी परीक्षा में हम असफल हो जाएँ तो हमें संतोष कर लेना चाहिए। राहुल सांस्कृत्यायन की ये बात हमें इस यात्रा वृत्तांत से सीख लेनी चाहिए। मोटिवेशन के लिए काफ़ी अच्छी पंक्तियाँ हैं कि खिलाड़ी सभी बाजियाँ नहीं जीता करते तो मुझे इस असफलता पर शोभ क्यों हो? वैसा ही आप सोच लें, ठीक है, कितनी दुर्गम यात्रा कर कर ये जिस चीज़ के लिए आए, जिस काम के लिए, वो काम नहीं हुआ, लेकिन फिर भी इन्होंने अपने मन को समझा लिया। इसी प्रकार यदि परीक्षा की तैयारी करने पर भी उचित परिणाम ना मिले, मन के अनुकूल परिणाम ना मिले, तो बहुत प्रकार से आप अपने मन को समझा सकते हैं। आगे देखते हैं, कल सवेरे कल सवेरे रीडिंग से प्रस्थान करते वक्त एक बार फिर प्रधान देवालय देखने की इच्छा हुई। पहले लिखने में हमने गलती की। उत्तर और तीन देवालय जिनमें सबसे पश्चिम वाला मैत्रेय देवालय कहा जाता है, बाकी दो गुसंद्रुव और गुसंग शर्व शब सॉरी रब शबर सॉरी रब शरम शरम कहे जाते हैं। दूसरे बार जाने का मतलब था उन पुराने चित्रपटों को एक बार फिर देख लेना, लेकिन उस वक्त वहाँ के मठ के भिक्षु बैठे पाठ करते और सत्तू खाते थे। इन चित्रपटों को यहाँ के लोग भारतीय चित्रपट कहते हैं। इनकी संख्या सोलह है। कुछ छोटे चित्रपट भी भारतीय ढंग के हैं। सन 1236 में चंगेज खान के सेनापति दो तीन रेडिंग मठ को में दो तीनों ने रेडिंग मठ को जला दिया था, इसलिए उससे पहले की चीजों में यह चित्रपट और कुछ चीजें हो सकती हैं। उसी वक्त उक्त सेनापति ने गर्लिंगखंग को भी जलाया था। गर्लिंगखंग के बारे में लिखते वक्त मैंने लिखा था, कहते हैं तुर्कों के युद्ध के समय मंदिर में आग लगा दी गई, समझ में नहीं आया था कि तुर्क कब इधर आए। अब मालूम होता है कि गेरलखंग का पहला नाम राजगृह था। वहां का पाषाण स्तंभ भी इस बात की पुष्टि करता है। राजगृह, जब हम बुद्ध से रिलेटेड चीजें पढ़ते हैं ना, तो राजगृह, श्रीवस्ती ऐसे नाम वहां पर बहुत ज्यादा आते हैं, आते हैं ना। वहां का पाषाण स्तंभ भी इस बात की पुष्टि करता है। तुर्कों से वहां के लोगों का मतलब मंगोल लोगों ही से ही है। मंगोलिया की ओर से आने वाली सेना का रास्ता भी तो इधर से ही था। रेडिंग से चलते वक्त आकाश मेघाच्छन्न था। तो कल की कक्षा में फेम्बो की यात्रा की थी, आज दूसरे भाग में हम कहाँ की यात्रा कर रहे हैं? रेडिंग की। आगे चलने पर बूंदाबांदी शुरू हुई। रास्ते में एकाध जगह चमड़ी के हलों से खेत जोते जाते देखे। यह शायद हमारे यहाँ के माघ पूस की जुताई की भांति खेतों को अधिक उपजाऊ बनाने के लिए होगा। चमड़ी समझ गए, याक।
बारह बजे हम फिर फुन दो के घाट पर पहुँचे। उतरने में बहुत देर ना लगी। उस दिन फैन दुही में रहना था। सुतलुंग के लिए दोनों आदमियों को छोड़ना था, इसलिए आदमी की ज़रूरत थी। गोंछों कोर के लिए प्राय दो तय हुआ। सीधे जाने से दो दिन का ही रास्ता है। आज लंबी मंजिल थी और छला की बड़ी जोत के पार करना था, इसलिए सात बजे ही रवाना हुए। आखिरी पाँच मील के रास्ते को छोड़ बाकी पहले वाला आ, बाकी पहले ही वाला रास्ता था। नए रास्ते में रत्नशिला मठ मिला। हमारा नया नौकर जल्दी गंछों कोर पहुंचकर लौटना चाहता था, इसलिए वह नाक की सीट पर आगे आगे खच्चर लेकर जा रहा था। सामने एक पहाड़ पर कुछ स्तूपों सहित एक मठ देखा। उसने समझा यही पोतो है और हमें लेकर तीन बजे वहाँ पहुँच गया। पूछने पर मालूम हुआ है कि यह तो पृष्ठशिला विहार है। इस मठ का संस्थापक डोमतोन के शिष्य पोत का समकालीन था। इस प्रकार मठ की प्रथम स्थापना ग्यारह सदी में हुई थी, पर उस समय मठ कुछ नीचे था। आजकल इस मठ में एक अवतारी लामा रहता है। इसके पहले का तीसरा लामा बड़ा सिद्ध समझा जाता था। उसकी ही समाधि वाले घर में हम लोगों का आसन लगा। समाधि नहीं, एक छोटे से स्तूप के अंदर लामा का मृत शरीर ही पद्मासनासीन रखा हुआ है। इस प्रकार के सुरक्षित रखे मृत शरीर को यहाँ के लोग मर्दोंग कहते हैं। क्या कहते हैं? मर्दोंग कहते हैं। मर जाने पर शरीर को नमक के भीतर रख दिया जाता है। दो महीने में शरीर सूख जाता है। फिर शरीर पर एक प्रकार का लेप करके स्तूप में रख दिया जाता है। किन्हीं किन्हीं स्तूपों में छोटे छिद्र रखते हैं, जिससे लोगों को लामा का दर्शन होता है। हमारे पास के मृतक लामा के स्तूप का छिद्र काफी बड़ा है। हमने लैंप की रोशनी में फोटो लेने की कोशिश की, देखें सफलता मिले तब। परसों शाम को मुझे लासा लौट आना पड़ा। मैंने एक सप्ताह और बाहर ही रहने का विचार किया था। पोतो गंध के छोर पर योरफा योरवा येरवा मठ तथा भोट सम्राटों के समय के दो पाषाण स्तंभों को देखना जरूरी था, किंतु परसों सवेरे हमारे नोसमग्योजे पर फिर को फिर पागलपन आ, आ, आ गया और उसने उस जगह जाने से इनकार ही नहीं कर दिया, बल्कि वह अपनी लंबी तलवार पर हाथ रखने लगा। भोट में वैसे भी मनुष्य का प्राण बहुत मूल्य नहीं रखता और यह आदमी तो मनखम प्रदेश का रहने वाला है, जहाँ पर लोग मृत्यु से खेल करते हैं। इन्हीं कारणों से दीर्घ और कठिन चढ़ाई चढ़कर प्राय तीस बत्तीस मील की दौड़ लगा आठ अगस्त को मैं ल्हासा चला आया। भाई वो जाने को रेडी नहीं हुए। ठीक है, अब इसके बाद आपका द्वितीय खंड चांग की ओर शुरू होगा, तो इसका प्रारंभ हम कल की कक्षा में करेंगे। ठीक है, तो अब ये लासा की ओर वापस लौट आए क्योंकि अब उनका मन तो बहुत है कि वो आगे देखें। ठीक है, बहुत सम्राटों के समय के दो पाषाण स्तंभ और देखे हैं, लेकिन वही वाला था ना जो कह रहा था कि मैं तो काट कर मार कर उसमें छलांग लगा जाऊँगा, उसको फिर पागल बना के उसने तलवार निकाल ली और इन्होंने लौट कर आना ही श्रेयस्कर समझा, हँसी आ रही है सुनकर, लेकिन ऐसे दुर्गम प्रदेशों की स्थापना सॉरी, इससे दुर्गम प्रदेशों की यात्रा करना यार बहुत रिस्की काम है। खैर, अंत में लिखते हैं तुम्हारा राहुल सांस्कृत्यायन। अब चौंक की यात्रा हम कल करेंगे। तो वीडियो कैसे लग रहे हैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। तो मिलती हूँ कल इसके अगले द्वितीय खंड के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।